तो चलिए मैं आज आपको एक डोग के बारे में बताता हूं स्टी डोग के बारे में अभी रिसेंटली एक डोग का एक्सिवेंट हुआ तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं मैंने उसका कैसे ट्रीटमेंट किया है गाइज यह देखिए यह वो डोग इसके पीछे वाले दोनों पैरों पर चोट लगी हुई है एक पर थोड़ी ज्यादा चोट लगी हुई है देखिए पूरा खून से बरा हुआ है तो अब हम इसक कुछ समान लेके आया है खुद तो पहले हम इसे डिटोल से साफ करेंगे क्योंकि पहले इसे जर्म्स होंगे ना तो इसको जो बलड लगा हूँ वो भी साफ करना है तो इसको साफ करके फिर हम इस पर दबाई ले गाएंगे तो पहले हमने बलड साफ किया गाइज हमने अच प्टी गर दिया तो देखिए कुछ इस तरह से किये हमने पटी और यह देखिए थोड़ी बहुत इसके पैर पे भी लगी हुई उपर तो हमने यहां पर भी थोड़ी बहुत द्वाइल लगा दिये हैं गाइज हमने इसको एक दिन पहले पटी गर दी थी पर उस पटी से क्योंकि इसके पैर पे प्लस्तर होना है प्लस्तर के साथ ही जुड़ेगी तो अब डोक्टर प्लस्तर करने लगे हैं अगाइज तो फाइनली प्लस्तर भी कंप्लीट हो गया और यह देखिए जो दूसरे पैर पे जखम दिख रहा है इस पर हमने कल पट्टी की थी उसकी व प्लस्तर करने के नेक्स्टे की वीडियो है तो देखिए जो डोग हिल भी निपा रहा था वह अपने अब चल रहा है अब डे बाए डे यह बिल्कुल ठीक हो जाएगा तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया हमने ऐसे एक डोग की हमारी है हम काड़ी और फाइक बहुत तेजी से चलाते जिसकी वज़े से यह प्रॉलम जाती है तो प्लीज धीरे चलाएए और अगर आपको कोई ऐसे डोग मिले तो प्लीज हम कीजिए जितनी कर सकते अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए और शेयर करना ना भूजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर देए थैंक यू